तो ये देखो प्यारे बच्चे, ये जो क्वेश्चन है वो 2022 में आया। अच्छे से देखोगे तो यही क्वेश्चन जो है वो 2023 में भी आया था, ठीक है ना। इसी कॉन्सेप्ट पे जो क्वेश्चन था वो आया था, ठीक है। इसमें क्या है, screen is move away from the source in wide S C setup experiment, then linear और एंगुलर फ्रिंज विड्थ के बारे में हमें पता करना है। तो अगर इस क्वेश्चन को तुम देखोगे अच्छे से तो सबसे पहले एक टू डी यू सेटअप बना लो। तो ये स्लिट एस वन है, ये स्लिट एस टू है और ये अपनी स्क्रीन है। तो ये डी होता है, ये स्मॉल डी होता है, ये सोर्स एस वन है, ये एस टू है। अगर यहाँ पे कहीं पे सुपर पोजीशन होता है तो यहाँ से तुम देखोगे ये अगर एक एंगल किसी भी एंगल पे बहुत स्मॉल होते हैं तो अगर ये थीटा कंसीडर कर लेते हो तो ये बीटा है क्योंकि ये सेंट्रल मैक्सिमा है और ये यहाँ से सेंट्रल मैक्सिमा ये है, तो लीनियर सेपरेशन ये जो होता है वो बीटा होता है। तो इस ट्रायंगल में, किसी भी ट्रायंगल में टेन थीटा वैल्यू थीटा क्योंकि बहुत छोटा होता है तो बीटा अपान डी होता है। बीटा की वैल्यू आपको याद होना चाहिए, beta is equal to lambda capital D upon small D के इक्वल होता है। तो यहाँ से लैम्डा कैपिटल डी और कैपिटल डी स्मॉल डी के इक्वल है, तो यहाँ से लैम्डा अपान स्मॉल डी के इक्वल आ जाएगा। तो that is angular fringe width beta. तो अब देखो अगर screen is move away from the slit, मतलब अगर डी की वैल्यू इंक्रीज करते हो तो जो थीटा है वो कांस्टेंट रहेगा, ना कि इंक्रीज होगा ना ही डिक्रीज होगा, बिकॉज थीटा डी पे डिपेंड ही नहीं करता है, डी की पावर जीरो। तो एंगुलर, तो एंगुलर ना इंक्रीज होगा ना डिक्रीज होगा, मतलब फर्स्ट और सेकंड अपना सही नहीं है। अब बात करते हैं लीनियर। लीनियर का फार्मूला आपको रटा होगा, याद होगा, और नहीं याद है तो ऊपर देख लो, मैं लिखा हूँ, ठीक है ना, कितना होता है। इसको तुम्हें क्या है कि नीट वाले फार्मूले रट जाओ यार, समझ गए। तो जो बीटा है, जो बीटा है एकदम फार्मूले और कॉन्सेप्ट तो एकदम आ, भाई डॉक्टर बनोगे, डॉक्टर, ठीक है। डॉक्टर कौन बनता है, नॉर्मल इंसान नहीं बनता है। तो beta is equal to lambda capital D upon small D, ठीक है। तो अगर डी की, डी की वैल्यू इंक्रीज करोगे तो बीटा की वैल्यू भी तो इंक्रीज होगी भाई। तो अगर बीटा इंक्रीज होगी, फ्रिंज विड्थ बीटा इंक्रीज होगी, मतलब जो है आ, हाँ, मतलब ये अपना थर्ड ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है ना। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। Thank you.